हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज शेयर करने वाली हूँ मैं एक पराठे की रेसिपी जो बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको ही पसंद आएगा। तो नॉर्मली जैसा आटा गूँथते हैं वैसा ही मैंने आटा लगा लिया था। एक लोई ली थी, जैसे अपन लोग पराठे के लिए लेती हैं उस तरीके की आप लोई ले लीजिए और इसकी एक रोटी बेल लीजिए आटा लगाकर। इस तरीके से उसकी एक रोटी बेलनी है, ना ज़्यादा मोटी होनी चाहिए ना ज़्यादा पतली होनी चाहिए, मीडियम साइज़ की एक रोटी इस तरीके से बेल लेंगे। अब क्या करेंगे, इस पर सिंपल मैंने देसी घी लगाया है, एक चम्मच घी लगाया है, थोड़ी सी अजवाइन डाली है, इसमें थोड़ा सी लाल मिर्ची डाली है, थोड़ा सा नमक डाला है और थोड़ा सा मैं kasuri methi डालूँगी। अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लूँगी उंगली की सहायता से और पूरे पराठे पे इस तरीके से फैला दूँगी। अच्छे से फैलाना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। इस तरीके से फैलाने के बाद यहाँ पे मैं एक चाकू लूँगी, देखिए यहाँ पे, और ये कट मैं इस तरीके से लगा दूँगी। कट लगाने के बाद इसको इस तरीके से पहले एक साइड से फोल्ड करेंगे, फिर जो साइड से फोल्ड किया उसी को लेकर दूसरी साइड से भी फोल्ड कर देंगे और इस तरीके से फिर लास्ट वाला फोल्ड करके अच्छे से दबाते हुए अच्छे से बंद कर देंगे कि इसके कोने बिल्कुल भी खुले ना रहें, अच्छे से बंद हो जाए। इस पर फिर से आटा डाल के हमें पराठे का शेप दे देंगे। इस तरीके से पराठा का शेप अच्छे से दे देंगे। इस तरीके से पराठा भी बन चुका है। यहाँ पर तवा मैंने ऑलरेडी गर्म होने के लिए रख दिया था। इस पर डाल के हम पराठा जैसे सेकते हैं वैसे सेक लेंगे। यकीन मानिए, आप अपने बच्चे को भी टिफ़िन बना के देंगे तो टिफ़िन पूरा फिनिश होके आएगा। बहुत टेस्टी लगती है पराठे की रेसिपी। आप घी या तेल जो भी चाहें वो यूज कर सकते हैं। दोनों साइड से घी लगाकर अच्छे से सेक लेंगे। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलती हूँ, मिलती रहूँगी नई वीडियो के साथ हमेशा आपको। इस तरीके से देखिए पराठा बिल्कुल बन के तैयार हो चुका है। अब इसको हम निकाल के अब मैं आपको इधर खोल कर भी बताऊंगी, ओपन करके दोनों साइड से अच्छे से सिक चुका है, थोड़ा सा ठंडा हो चुका था। अब मैं ईजिली ये आराम से खुल जाता है। देखिए बहुत टेस्टी लगता है, ज़रूर ट्राई करिएगा। जब तक के लिए बाय।